हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sahosoft Solutions पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं React 18 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज। पिछले वीडियो में हमने आप लोगों को बताया था कि what is the use of class based component, यानी कि class component. यानी कि उस वीडियो में हमने आप लोगों को बताया था कि आपको मॉडर्न रिएक्ट में क्लास बेस्ड component use करना चाहिए या फंक्शन बेस्ड component use करना चाहिए। और हमने इसके साथ साथ ये भी ये भी बता दिया था कि जो ओल्ड रिएक्ट है उसमें किस चीज़ को प्रीफर किया जा रहा था, क्लास बेस्ड component को या फंक्शन बेस्ड component को। अगर आप लोगों ने हमारा इस ये वीडियो नहीं देखा हुआ है तो मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप जाकर के पहले वो वीडियो देखिए, तब आप यहाँ से कंटिन्यू करिए, तो आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, देखिए, और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कंपोनेंट्स इन component, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप React JS पर अच्छे तरीके से काम करना चाहते हैं और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग इस साहोसॉफ्ट का जो सीरीज है React 18 का, आप लोग इसको फॉलो करिए और आप इसके फर्स्ट वीडियो से लास्ट वीडियो तक सारा चीज़ देख लीजिए। अगर देख लेंगे तो आप किसी भी कंपनी में अच्छे तरीके से सर्वाइव कर पाएंगे और अच्छे तरीके से आप काम कर पाएंगे। या अगर आपका खुद का भी अगर प्रोजेक्ट है तो आप उसको अच्छे तरीके से सेल्फ खुद से आप उसको बना सकते हैं ए से लेकर के जेड तक। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए, तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि किसी एक component के अंदर दूसरा component कैसे यूज, यूज किया जाए, यानी कि कंपोनेंट्स इन component. और जब आप किसी प्रोजेक्ट पर काम करेंगे तो आपको ऐसा सिनेरियो बहुत ज़्यादा आएगा कि एक component के अंदर एक दूसरा component या मल्टीपल component use करना पड़े। ठीक है, और ऐसा हमें यूज करना ही पड़ता है। ठीक है, तो कैसे यूज करेंगे, कैसे एक दूसरे component को एक component के अंदर एक किसी दूसरी, दूसरे component के अंदर रेंडर करेंगे, ये हम देखेंगे। ठीक है, तो चलिए चलते हैं हम लोग VS Code पर और हम आपको लाइव यूज करके दिखाते हैं। एक एग्जांपल आप लोगों को, को क्लास बेस्ड component का भी यूज करके दिखाऊंगा और एक functional component का भी यूज करके दिखाऊंगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि हम आ, केवल अब मॉडर्न रिएक्ट में केवल functional component को प्रीफर किया जा रहा है तो वही हम आपको बताएंगे, नहीं, हम उसके साथ साथ आपको दोनों अप्रोच पर बताते जाएंगे ताकि आपको दोनों चीज का इक्वालिटी नॉलेज रहे। क्या पता कब कौन सा टाइम आ जाए, क्या पता आगे चल करके एक साल दो साल के बाद आपको क्लास बेस्ड component पर काम करना पड़ जाए, कोई कुछ नहीं जानता। ठीक है, जिस तरीके से ओल्ड रिएक्ट में रिएक्ट के टीम के द्वारा ही क्लास बेस्ड component को प्रायोरिटी दिया जा रहा था, लेकिन अब मॉडर्न रिएक्ट में क्या हो गया, सब कुछ चेंज हो गया। अब क्लास बेस्ड component को हटाया जा रहा है धीरे धीरे, उसकी फीचर्स को कम किया जा रहा है और functional component के फीचर्स को बढ़ाया जा रहा है, यानी कि रिकमेंड किया जा रहा है कि आप functional component बनाइए। ठीक है, तो चलिए चलिए देखते हैं हम लोग कि कैसे functional component के अंदर एक दूसरा component हम लोग यूज करेंगे और ठीक ठीक सेम एग्जांपल हम लोग class component के साथ भी करके देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए चलते हैं VS Code पर।
देखिए तो ये जो कोड है ये पिछले वीडियो का कोड है, मैंने टोटल यहाँ से क्या कर दिया, हटा दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आते हैं यहाँ पर जो हमारा एंट्री कंपोनेंट है वो कौन सा है, मेन डॉट जे एस एक्स, ठीक है। देखिए ये जो प्रोजेक्ट हमने बना रखा है ये वीट जे एस के थ्रू है, ठीक है। अगर आप लोग इस सीरीज को फॉलो कर रहे होंगे तो हमने जो पहला अपना एप्लीकेशन क्रिएट किया हुआ है वही वाला एप्लीकेशन है, ठीक है। अगर आप लोग बीच में से देखेंगे तो आप लोगों को ये रिएक्ट का एप्लीकेशन यूजिंग वीट क्रिएट करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा, ऐसा फोल्डर स्ट्रक्चर आप, आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। देखिए तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले इंपोर्ट करेंगे क्या, रिएक्ट डॉम, ठीक है, कहाँ से, रिएक्ट डॉम स्लैश क्लाइंट, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, कॉन्स्ट रूट क्रिएट करेंगे, ये react DOM dot create root, और इसमें क्या डालना पड़ेगा हमें, document dot get element by ID, और इसमें क्या डाल देंगे हम लोग, रूट की आईडी, ठीक है, और रूट डॉट रेंडर, और यहाँ पर क्या कोई एक कंपोनेंट जो हम बनाएंगे, मान लीजिए कि अभी हम यहाँ पर बनाए नहीं है, एक बार हम यहाँ पर बना लेते हैं। देखिए अब हम यहाँ पर एक कंपोनेंट बनाएंगे, अभी इस पर हम अभी वर्क करेंगे, आएंगे जो भी, ठीक है। एक यहाँ पर कंपोनेंट बनाएंगे। देखिए ये ये जो हमारा ऐप डॉट जे एस एक्स जो कंपोनेंट है ये हमारी इस एप्लीकेशन का मेन कंपोनेंट है, मेन कंपोनेंट, ठीक है, मतलब लैंडिंग कंपोनेंट, ठीक है। अब इस कंपोनेंट पर देखिए हम क्या करते हैं, सपोज कर लीजिए हमने क्या किया, एक बनाता हूं क्या, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, और क्या मान लीजिए नाम दिया मैंने क्या, L A Y O U T layout, ठीक है। यहाँ पर फंक्शन लिख लीजिए, पहले फंक्शन कंपोनेंट बना रहा हूं मैं लेआउट, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यानी कि देखिए हमने क्या बनाया, एक functional component यहाँ पर बनाया, ठीक है। इसको एक्सपोर्ट डिफॉल्ट कर दिया ताकि मैं इसको यहाँ पर इंपोर्ट करूंगा, ठीक है। और देख लीजिए पहले इसको कर ही लेते हैं कॉपी, और यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, इंपोर्ट लेआउट फ्रॉम कहाँ से, dot slash app dot J S X से, ठीक है। और ये लेआउट कंपोनेंट उठाइए और यहाँ पर रख दीजिए। देखिए ये लेआउट कंपोनेंट कोई कोई इसको नाम देगा मास्टर कंपोनेंट, ठीक है, क्योंकि ये लैंडिंग कंपोनेंट कंपोनेंट है एक तरीके से। अब इसी कंपोनेंट पर हमारा बहुत सारा कंपोनेंट आकर के लोड होगा, ठीक है। हालांकि अभी वो बहुत दूर की बात है कि जब हम इस पर राउटिंग के द्वारा ला करके डायनेमिक कंपोनेंट लोड करेंगे, वो सब अभी आगे पढ़ाएंगे, ठीक है। अभी आपको क्या देखना है कि एक कंपोनेंट पर हम लोग दूसरा कैसे कंपोनेंट ला करके रेंडर करें, ठीक है। अब सपोज कर लीजिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा, रिटर्न, सॉरी रिटर्न, ठीक है। ये रैप कर दीजिए, ये डिबगर लग गया, ठीक है, रैप कर दीजिए। और यहाँ पर आप क्या ले लीजिए, एक मान लीजिए डिव, ठीक है, <coughs> डिव, और इसको अभी ऐसे रहने दीजिए, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, अब बनाएंगे कंपोनेंट। नाम दिया मैंने क्या, function H E A D R header. एक दूसरा कंपोनेंट बना रहा हूँ मैं यहाँ पर हेडर नाम का। इसके अंदर मैंने लिख दिया क्या, रिटर्न, ठीक है, रिटर्न। और यहाँ पर मैंने मान लीजिए दे दिया क्या एक एच वन और लिख दिया क्या, H E A D R header, H E A D R header, ठीक है। ठीक इसी तरीके से ये कॉपी करा, ये कंपोनेंट बन गया। ठीक इसी तरीके से यहाँ पर एक और, यहाँ पर नाम दे दूंगा क्या, फुटर, फुटर कंपोनेंट हो गया, ये फुटर कंपोनेंट हो गया, ठीक है। देख लीजिए, अब क्या करूंगा, इस हेडर कंपोनेंट को उठाऊंगा, देख लीजिए अब ये एक अलग कंपोनेंट है और ये अलग कंपोनेंट है। अब इस कंपोनेंट को मैं यहाँ पर ला करके रख दिया, देख लीजिए, तो ये क्या हो गया, एक कंपोनेंट के अंदर दूसरा कंपोनेंट। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कंपोनेंट इन कंपोनेंट, यानी कि कंपोनेंट के अंदर दूसरा कंपोनेंट कैसे हम लोग रेंडर करें। ये हेडर हेडर हो गया और यहाँ पर नीचे क्या हो जाएगा, फुटर, फुटर हो गया। देख लीजिए क्या हो गया, फुटर कंपोनेंट, ठीक है। और यहाँ पर आपका क्या रहेगा, एक मान लीजिए एक और हम यहाँ पर कंपोनेंट बनाते हैं, नाम दिया हमने क्या, कंटेंट का, कंटेंट कंपोनेंट। यहाँ पर हम लोग कंटेंट दिखाएंगे, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर क्या हो गया, कंटेंट कंपोनेंट, ठीक है। क्या देख लीजिए, अब ये इस लेआउट कंपोनेंट के अंदर हमने तीन कंपोनेंट रेंडर कर दिया। इसी को हम क्या बोलते हैं, कंपोनेंट इन कंपोनेंट। आप ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि हम अब इस लेआउट कंपोनेंट को देख लीजिए यहाँ पर रेंडर किए हुए हैं, ठीक है। अब ये लेआउट कंपोनेंट के अंदर तीन है कंपोनेंट, ये तो ये तीनों कंपोनेंट कॉल होगा, ठीक है। आप इसको रन करिए, npm run dev, ठीक है। यहाँ पर अभी रन हो रहा है, देखिए। तो ये पोर्ट आप कॉपी कर लीजिए और ओपन करिए ब्राउजर, हिट मारिए, देख लीजिए ये तीनों कंपोनेंट आपको दिखाई, देख लीजिए हेडर कंपोनेंट भी दिख गया, यहाँ पर कंटेंट और यहाँ पर फुटर, ठीक है। आप चाहें तो इसको अच्छे तरीके से डिजाइन कर सकते हैं। अभी हम डिजाइनिंग इसलिए नहीं बता रहे हैं क्योंकि हमने अभी आप लोगों को रिएक्ट में कैसे स्टाइल, कैसे क्लास अप्लाई किया जाता है, ये अभी हमने आप लोगों को नहीं पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अभी से ही अगर मान लीजिए सब कुछ इसमें मैं मिक्स कर दूंगा अगर इसका डिजाइन सही दिखाने के लिए, ठीक है, तो आप लोगों को हो सकता है कि कुछ लोगों को समझ में और कुछ लोगों को समझ में नहीं है, ठीक है। इसलिए हम यहाँ पर हर एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप पढ़ाना चाहते हैं ताकि किसी को दिक्कत ना आए। हर चीज़ हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर, अच्छा तरीके, अच्छे तरीके से डिजाइनिंग करना भी मैं सिखाऊंगा, कैसे आप स्टाइल अप्लाई करेंगे, कैसे आप आ, क्लास अप्लाई करेंगे, कैसे आप मल्टीपल क्लास अप्लाई करेंगे, कैसे आप अच्छे तरीके से इसमें बूटस्ट्रैप इंस्टॉल करेंगे, कैसे डिजाइन करेंगे, ईच एंड एवरीथिंग हम लोग यहाँ पर अच्छे तरीके से कवर करने वाले हैं अपने आने वाले वीडियो में, ठीक है। इसलिए डोंट वरी, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। अभी डिजाइन पर मत जाइए, अभी आप रिएक्ट का कंसेप्ट सीखिए, ठीक है। देखिए बहुत सारे आप लोगों को ऐसे यूट्यूब चैनल मिल जाएगा जहां पर कि अच्छे तरीके से डिजाइनिंग सिखाया जाता है, ठीक है। डिजाइनिंग कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है।
डिजाइनिंग कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, हो सकता है, ठीक है, अगर किसी कंपनी में अगर 100 वैकेंसी है React JS का, तो उसमें से एक आध वैकेंसी में ही एक आध जो जॉब है React JS का, उसमें आपको React JSdeveloper हायर करके उनसे डिजाइनिंग भी करवाया जाएगा। एक या दो डेवलपर से ऐसा करवाया जाएगा। बाकी की जो 98% जो हायरिंग होता है React JS के लिए, उनसे डिजाइनिंग नहीं कराया जाता है, उनको डिजाइनिंग बना करके मिलता है। HTML, CSS, उसको कैसे अप्लाई करेंगे आप React JS में, ये आपको देखना होता है। और हम यहाँ पर आपको डिजाइनिंग करना भी सिखाएंगे और बना बना थीम को इम्प्लीमेंट करना भी सिखाएंगे, ठीक है। लेकिन अभी सब कुछ स्टेप बाय स्टेप, डे वन से हर चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो, तो आपने यहाँ पर क्या देखा, देख लीजिए, आपने यहाँ पर क्या देखा कि हमने कैसे एक कंपोनेंट के अंदर ये तीन कंपोनेंट रेंडर कर दिया, ठीक है। इसी को हम क्या बोलते हैं, कंपोनेंट्स इन कंपोनेंट, ठीक है। तो ये एक तरीके से क्या होगा, हमारा लेआउट का, लेआउट का कंपोनेंट। आगे चल करके हम इस कंटेंट वाले में, ठीक है, यहाँ पर हम लोग राउटर के द्वारा, राउटर के द्वारा यहाँ पर जब भी आप मान लीजिए कि अभी तो यहाँ पर फिक्स कंपोनेंट दिख रहा है ना कंटेंट का, जब आप मान लीजिए अबाउट कंपोनेंट पर क्लिक करिएगा मेनू में, ठीक है, तो यहाँ पर अबाउट दिखेगा। जब आप मेनू में कॉन्टैक्टस पर क्लिक करिए तो यहाँ पर कॉन्टैक्टस दिखेगा, ठीक है। तो वो कैसे यहाँ पर डायनेमिक कंपोनेंट ला करके लोड करेंगे वो सब अभी हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अभी आप पेशेंस के साथ सब कुछ फॉलो करते चलिए, आपको हर एक चीज अच्छे तरीके से समझ में आने लगेगा, ठीक है। एक चीज और देख लीजिए, इसको हम कॉपी करके कमेंट कर दिए, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आप इसके लिए केवल Functional component ही बनाइए, आपकी अगर आपको अगर लग रहा है कि हम यहाँ पर क्लास बेस्ड कंपोनेंट बनाएंगे, ठीक है, आप बना लीजिए। आपको आइडिया है कि क्लास, देखिए मैं इस Functional component को मैं class component में चेंज कर रहा हूँ, तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, फंक्शन कीवर्ड को हटा करके क्लास कीवर्ड लगाना पड़ेगा। ये क्लास का नेम हो गया और यहाँ पर एक्सटेंड करना पड़ेगा क्या, component, C O M P O component. ये क्या है, रिएक्ट के लाइब्रेरी से ये इंपोर्ट होगा, देख लीजिए रिएक्ट के लाइब्रेरी से इंपोर्ट हो गया कंपोनेंट का क्लास, ठीक है। अब ये जो क्लास है ये नॉर्मल क्लास नहीं है, अब ये कंपोनेंट बन चुका है। अब क्या करेंगे, ये रिटर्न को यहाँ से कट और यहाँ पर क्या लिखना पड़ता है, रेंडर। अगर आप लोग फॉलो किए होंगे हमारा वीडियो तो आप लोगों को आइडिया लग गया होगा, ठीक है। देख लीजिए, यानी कि रेंडर मेथड के अंदर आपको लिखना पड़ता है यहाँ पर क्या, रिटर्न, ठीक है। देख लीजिए थोड़ा, अगर आप अभी तो आप एक स्टेप भी, आप एक परसेंट भी आपने नहीं पढ़ा हुआ है रिएक्ट के बारे में, ठीक है, लेकिन आपको थोड़ा सा अंतर दिख गया होगा क्या कि Functional component थोड़ा ईजी लगता है, बहुत थोड़ा क्या बहुत ईजी है। जैसे ही आप class component को बनाइएगा कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ते जाता है, लाइन ऑफ कोड बढ़ते जाएगा, ठीक है। देख लीजिए कि आपने यहाँ पर एक रेंडर मेथड भी कॉल करना पड़ गया, एक्सटेंड से आपको इंप्लीमेंट भी करना पड़ गया, इनहेरिट करना पड़ गया कि रिएक्ट के कंपोनेंट क्लास को, ठीक है। ये सब उसमें Functional component में कुछ करना ही नहीं था, कोई झंझट नहीं लेना था, ठीक है। देख लीजिए ये बन गया, ठीक है। देख लीजिए अभी देखिए ये जरूरी नहीं है कि ये जो देखिए अब यहाँ पर क्या है कि ये एक कंपोनेंट है, इसमें हमने तीन कंपोनेंट को रेंडर किया हुआ है, तो जरूरी नहीं है कि अगर ये क्लास बेस्ड कंपोनेंट है तो ये भी क्लास बेस्ड कंपोनेंट ही होनी चाहिए, नहीं, किसी को भी किसी में मिक्स कर सकते हैं। क्लास बेस्ड कंपोनेंट को कि क्लास बेस्ड कंपोनेंट में Functional component को भी आप रेंडर कर सकते हैं या Functional component के अंदर क्लास बेस्ड कंपोनेंट को भी आप मिक्स कर सकते हैं, ठीक है। जैसा आप मर्जी आप वैसा मिक्स कर सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए अब यह क्या है, ये क्लास बेस्ड कंपोनेंट है और इसमें ये तीनों क्या है, Functional component. देख लीजिए आउटपुट विल बी सेम, जैसे पहले आउटपुट आ रहा था वैसे अभी भी आउटपुट आएगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं हम इन सबको भी क्लास बेस्ड में चेंज करेंगे, कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कैसे चेंज करते हैं आप लोग आइडिया लग चुका है। यहाँ पर क्या करेंगे, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और यहाँ पर क्या क्लास, ठीक है, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट क्लास और यहाँ पर ये हटा दीजिए एक्सटेंड्स कंपोनेंट, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट डिफॉल्ट नहीं लिखना है, ठीक है, क्योंकि हमने केवल एक्सपोर्ट डिफॉल्ट यहाँ पर लिखना है, क्योंकि इस कंपोनेंट को हम इस दूसरे इस वाले फाइल में यूज कर रहे हैं। जब एक कंपोनेंट किसी दूसरे फाइल पर हो, जब दूसरे फाइल में अगर इसको यूज करना पड़े, ठीक है, तब जाकर के आपको इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। हम क्या है यहाँ पर कि ये सेम फाइल में है, ये कंपोनेंट इसी इसी फाइल पर है और इसी में इसको यूज भी करना है, तो आपको इसको एक्सपोर्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसको हटाएंगे और यहाँ पर क्या लिखेंगे, रेंडर मेथड, और यहाँ पर रेंडर कर दिया हमने, ठीक है। ठीक इसी तरीके से यहाँ पर क्लास इतना और यहाँ पर क्या एक्सटेंड्स कंपोनेंट, ठीक है। इसको भी यहाँ से कट करके क्या कर दीजिए, रेंडर मेथड के अंदर डाल दीजिए, ठीक है। ठीक इसी तरीके से यहाँ पर क्या class component और यहाँ से एक्सटेंड कर दीजिए क्या कंपोनेंट, ठीक है, और इसको यहाँ से क्या कर दीजिए कट और यहाँ पर रेंडर मेथड, ठीक है। देखिए तो जो भी सिंटैक्स है, ध्यान दीजिएगा, जो सिंटैक्स है क्लास बेस्ड कंपोनेंट का और Functional component का, ये सिंटैक्स आपको अब इतना प्रैक्टिस कर लीजिए कि आपको याद हो जाए। ऐसा नहीं कि हाँ समझ में आ गया उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। तो React JS में आप ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि इसका कोड बड़ा बड़ा होता है, आपको इसमें सारा खेल सिंटैक्स का ही है, ठीक है। सीखने में बहुत ईजी है, बहुत मजा आएगा, लेकिन आपको फॉर्मेट, उसका सिंटैक्स आपके mind में प्रिंट हो जानी चाहिए, इतना ज़्यादा आप इसका प्रैक्टिस करिए, ठीक है। अगर आप रियली में चाहते हैं कि हम ये React JS पर काम करें अच्छे तरीके से तो ठीक है, नहीं तो अगर टाइम पास करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखिए अब इसको हमने अभी सेव कर दिया है, आउटपुट देख लीजिए अभी भी वही आएगा जो पहले आ रहा था, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि ये जरूरी नहीं है कि क्लास बेस्ड कंपोनेंट अगर आप बनाए हैं तो इसके अंदर आप दूसरा अगर कोई कंपोनेंट अगर रेंडर करना चाहते हैं, ठीक है, तो वो क्लास बेस्ड ही होनी चाहिए, ऐसा नहीं है। क्लास बेस्ड के अंदर Functional component को भी रेंडर कर सकते हैं, Functional component के अंदर आप क्लास बेस्ड कंपोनेंट को भी रेंडर कर सकते हैं, ठीक है। आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर फिर भी अगर आप लोगों के mind में अगर कोई भी दिक्कत होगा, कोई भी डाउट होगा, तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम उसका आंसर देने के लिए हंड्रेड परसेंट ट्राई करेंगे। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और, और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही हम लोग कोई लेटेस्ट वीडियो डालें आपके पास तुरंत उसका नोटिफिकेशन पहुंचे। Thanks for watching.